सब बच्चे मेरे साथ बोलिए जय हिंद भारत मता की जय देखो बच्चो हम लोग 7.3 exercise से question कर रहे थे और मैंने आपको 1 से ले करके 13 तक question करा दिये थे और इससे पहले भी सारे exercise मैंने करा दिये हैं आपको और इस topic की भी complete theory already uploaded है और इतने भी topic पहले हैं सब की theory uploaded है इसी आप channel पर जाएंगे हट topic के आपको theory और NCRT के question भी आपको मिलेंगे तो पहले आप इस topic की theory अच्छे से पढ़ लीजिए फिर आप question पर आईए और 1 से 13 तक मैंने करा दिये थे अब मैं आपको 14 से कराता हूँ तो देखो exercise 7.3 में हम लोग करते हैं question number 14 देखो cos x minus sin x upon 1 plus sin 2 x और t x देखो समझो ध्यान से कैसे होगा देखो अच्छा question ने काफी देखो जैसे ही जो 1 plus sin 2 x है ना इसको हम 1 को लिखेंगे sin square x plus cos square x और sin 2 x को लिखेंगे 2 sin x cos x तो देखो यह हो जाएगा sin x plus cos x का whole square ठीक है बच्छो देखो तो देखो यहाँ पर क्या होगा यह हो गया हमारा cos x minus sin x upon इसकी value देखो हो गई है sin x plus cos x का whole square और t x अब देखो यहाँ पर क्या होगा sin x plus cos x को t माल लिया जाए तो sin का differentiation हो गया cos x cos का हो गया minus sin x और यह हो गया dt by dx देखो माइनस को कॉमल ले जरूत नहीं यही तो है देखो cos minus sin ही है ठीक है तो देखो हो गया cos x minus sin x into dx बराबर dt तो दोको यह इस पूरे की value आ जाएगी dt और दोको यह हो जाएगा t का square तो 1 upon t square और dt दोको यहाँ पर यह t की power minus 2 हो गया और x की power n का integration क्या हो जाएगा बोलो x की power n plus 1 upon n plus 1 plus c तो यह हो जाएगा minus 1 by t plus c और t की value वापस रखेंगे तो minus 1 by sin x plus cos x plus c तो यह अपने question का हो जाएगा final answer बाद समझे काफी दोको अच्छा question है यह सब बाते हैं धिमाग में चलनी चाहिए practice है बटा जब भी यह time आए तो समझ दना कि कुछ ऐसा होगा कि भाई 1 plus sin 2 x को sin plus cos का और इसको लिख सकते हैं ऐसे question तुमको मैंने कराए हैं जब मैं theory पढ़ा रहा था तो तुमको मैंने ऐसे question कराए हुए है चीक है लिखो जल्दी से बच्चो आगे बढ़ते हैं फिप्टीन question भी काफी अच्छा है 10 cube 2 x और sec 2 x और d x देखो ये question काफी अच्छा question है देखो कैसे करना होगा इसको जब समझो ध्यान से 10 square x अलग करो कि 10 और sec को अलग कि देखो 10 square x को लिखेंगे क्या सेक स्क्वार एक्स माइनस न्यूस क्या होता है था X-1 होता है, तो 10² 2X होगा, sec² 2X-1 और यह हो गया 10 2X और sec 2X और TX, अब देखो यह काम करते हैं क्या, कि sec 2X को T माल लिया जाए, देखो उससे क्या फाइदा होगा, इसका differentiation क्या होगा, यह होगा 10 2X और sec 2X इंटू 2 बरावर DT बाई DX, मैं समझे, लोगों, यह क्या हो गया, 10 2X इंटू sec 2X, DX बरावर DT बाई 2, तो इस पूरे की लोगों, वैल्यू हो गई DT बाई 2, और यह क्या हो गया, लोगों, T का स्क्वाइर, माइनस 1, और DT बाई 2, तो 1 बाई 2 बहा ले लिया, और T स्क्वाइर, माइनस 1 और DT, दोनों का integration अलग अलग, T स्क्वाइर का integration, TQ बाई 3, और 1 का integration, T प्लस से, T की वेलू वापस रखेंगे, कोशन का अंसर मिल जाएगा, काफी अच्छा कोशन है, ठीके भई, तो प्रेक्टिस करेंगे, तभी ऐसा सवाल बेटा, हम कवर कर पाएंगे, करो जल्दी से, दोखो, आगे करते हैं, पुचो, दोखो, 16 कोशन भी काफी अच्छा है, इंटेग्रल, 10 की पावर, 4X TX, दोखो, यह सारे कोशन मैं बता चुका हूँ आपको, जब मैं थेओरी पढ़ा रहा था, तो सब बताया था, कि स्क्वाइर कैसे करना है, क्यूब कैसे करना है, पावर, 4 कैसे करना है, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, ठीके, दोखो, क्या करेंगी, 10 स्क्वाइर इंटू 10 स्क्वाइर, अब देखो, यहाँ पर क्या करेंगी, देखो, एक 10 स्क्वाइर को लिखेंगे, स्क्वाइर इंटू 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 माल लिया जाए तो क्या हो गया सेक स्क्वाइर एक्स बरावर टी तो दोखो यह हो गया इंटेगरल टी का स्क्वाइर डी टी और यहां पर दोखो टैन स्क्वाइर एक्स को लिखेंगे सेक स्क्वाइर X-1 और TX तो दोखो यह क्या हो गया यह हो गया TQ by 3 हाना और सक स्क्वारेस का integration क्या होता है 10 X और 1 का क्या हो गया X plus C और T की value बापस रख दो 10 X हाना तो दोखो T की value बापस रख देंगे 10 X तो 10 QX by 3 minus of 10 X minus X plus C यह हमारे question का हो गया final answer यहाँ पर 10 X को T माना क्योंकि साथ में इसका differentiation है और खाली 10 X को करना है तो सक स्क्वार मैनिस बन लिख दिया जब भी खाली 10 X को करना होता है हमेशा सक स्क्वार मैनिस बन लिख की उसका integration कर दिखते है लिखो जब इसे अगला कोर्शन कैसे करना है 17 कोर्शन बीखो सारे अच्छे कोर्शन है देखो इस एक्साइज में ध्यान लखना sin cube x cos cube x upon sin square x cos square x dx अलग अलग करो sin cube x upon sin square x cos square x dx cos cube x upon sin square x cos square x dx देखो क्या होगा यह कटेगा तो होगा sin x upon cos square x बाहर काफी तेश बारिश हो रही है और बिशली कड़क रही है अब आज ही आ रहे है समगे तुमको बिशली कड़क ने की आप देखो cos से कैसे करोगा तो क्या होगा cos x upon sin square x dx यह cos square cos क्यों बचेगा यहां पर देखो sin बचेगा इसको इंटिगेट करने के लिए क्या करोगे cos x को t क्या होगा है तो क्या होगा है तो क्या होगा है इंटिग्रेशन साइन एक्स अपॉन cos square x dx यह अदा करना है तो cos x को t मान लिए जाए तो क्या होगा बलो minus sin x बढ़ावर dt by dx तो sin x dx बढ़ावर minus dt तो integral 1 upon t square minus dt ठीक है तो minus वहर t की power minus 2 dt तो क्या बलो वहर t की power minus 1 upon minus 1 यहीं की 1 by t ठीक है एक्स की power इनका integration कर दिया बलो समझे के cos इसको t माना तो minus sin x बढ़ावर dt by dx तो sin x dx बढ़ावर minus dt ठीक है तो 1 by t 1 by t का मतलब क्या हो गया 1 by cos x तो इसका integration क्या आ गया बलो 1 by cos x आ गया और इसे करना है तो फिर वही से में sin x को t मानो इसको करने के लिए क्या करोगे बलो साइन को टी मानोगे उसका डिफ्रेंसेशन उपर कर लेना इसको से प्रोसेस है यहां पर भी ठीक है चलो आगे करते हैं देखो एक्टियू कैसे करना है एक्टियू कुछ दो के से करना है एक सेकेंड बच्चो लोगा रुप चाओ एक्टियू कोशन देखते हैं देखो क्या होगा इंटिग्रेशन ओफ कॉस्ट दो साइन स्क्वाइब एक्स अपान कॉस्ट स्क्वाइब एक्स देखो अच्छा पूशन देखो एक्स दो से यह कैंसल होगे है बलो चौस्ट विएस का लगाया फार्मूला तो बन भाई कॉस्ट स्क्वाइब एक्स देखो तो स्क्वाइब एक्स देखो और इसका integration कितना हो गया तैन एक्स प्रस सी सबाल खत्म बलो बलो अच्छा है न अच्छा होईब दो sin x, cos q x और t x बोलो भई इससे कैसा किया जाए इसमें दोको बचो अगर हम ध्यान देंगे तो जैसे इसको उपर लाएं तो sin की power minus 1 और cos की power minus 3 है इन दोनों power कसम minus 4 है negative even ये जबाल दोको ऐसा पहले भी आ चुका है इन दोनों power कसम कितना है बोलो minus 4 मतलब negative और even तो जब कभी ऐसा होता है कि sin और cos की power कसम negative और even हो गया रहे से minus 4 हो गया तो इस पकार का question हमेशा सकी power 4 से multiply divide करके हो जाएगा हमेशा हो जाएगा जैसे power कसम minus 4 आया तो सकी power plus 4 से multiply divide करो power कसम minus 2 आता तो सकी square से multiply divide करते हैं तो यह हमेशा बात को ध्यान बगए लिको जल्दी इस बात को जला पहले तो हम लोग क्या करेंगे देखो बच्चों सकी power 4 से उपर किया multiply सकी power 4 से नीचे करेंगे multiply तो हो जाएगा sin x cos qx और जो उपर वाला सक जो है उसको रखेंगे नीचे वाले सकी power 4 को बन अपॉन cos की power 4 लिखतेंगे तो इससे क्या होगा एक cos बचेगा तो हो गया सकी power 4 और एक cos बचा तो यह क्या हो गया वहलो sin x by cos x और dx एक cos बचेगा sin by cos को मान लेंगे 10 मान कहलेंगे होता ही है 10 तो यह हो गया सक t power 4 x upon 10 x और dx बचेगा अब 10 x को मान लो t तो क्या हुआ सक स्क्वार एक स्क्वार एक स्क्वार एक बच गया यह हो गया t और एक सक्वार एक डी अग चला गया dt के साथ में तो क्या बच गया देखो सेक स्क्वाइर एक्स अपान T और T सेक स्क्वाइर को लिख लो कि 1 प्लस 10 स्क्वाइर एक्स वापस तो 1 प्लस 10 स्क्वाइर एक्स अपान T और T 10x को value 50 रग दो तो integral 1 plus t square by t dt अलग-अलग करो दोखो 1 by t plus t dt 1 by t का integration log of mod t और t का क्या हो गया t square by 2 plus t और t की value वापस रख देंगे क्या बोलो 10x मैं समझे तो काफ़ी अच्छा बच्चो कुष्चन है ये भी 19 वाला भी चा कि आगी करते हैं देखो 28 पे आते हैं इंटेग्रेशन कॉस्ट 2x अपॉन कॉस्ट प्लस साइन का whole square दो काफ़ी इजी question है एक काम करो कॉस्ट x प्लस साइन एक्स का whole square है a प्लस b का whole square कॉस्ट स्क्वार x साइन एक्स 2 साइन एक्स कॉस्ट x क्या हो गया वोलो 1 और ये क्या हो गया साइन 2 x तो 1 plus sin 2x यह हो गया integration cos 2x upon 1 plus sin 2x और dx बस समझें अब आसाने दोखो 1 plus sin 2x को t मानलो 1 का 0 sin 2x का क्या हो गया बोलो cos 2x into 2 और dt by dx दोखो cos 2x dx क्या हो गया dt by 2 तो यह हो गया integral 1 by t और dt by 2 1 by 2 बहार आगे यह हो गया log of mod t plus c और t की value वापस रग दी जाए 1 plus sin 2x प्लस c यह हमारे question का final answer आ गया ठीके बच्चो चलो आगे बढ़े 21 देखें बटाएं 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 sin inverse cos x dx बटाएं बटाएं अब बटाएं अब बटाएं बटाएं यह मानते हुए कि sin inverse की domain बगरा satisfy हो रही है यह मानते हुए सब देखें देखें जैसे कि हम लोग यह जानते है sin inverse x plus cos inverse x होता है pi y2 तो sin inverse x क्या होगा pi y2 minus cos inverse x देखें तो sin inverse of cos x क्या हो जाए रहा समझो x की जगे cos x लिख दू तो pi y2 minus cos inverse of cos x ठीक है sin inverse x की value pi y2 minus cos inverse x x की जगे cos x लिए है तो देखें यह हो गया pi y2 और cos inverse cos x x होता है हलकि उस कुछ condition होती है cos inverse बराबर cos x x तभी होता है जब x 0 से pi तक होता यह condition होती है लेकिन यह मानते हुए कि हाँ यही condition होगी हम इसको ऐसा लिख देंगे दरवाइस indefinite है x तो मालूम नहीं कहां से कहाता है यह समझते है तो खर इसकी दोको value यहाँ पर यह लिख देंगे हम लोग pi by 2 minus x और dx तो क्या हो गया pi by 2 into x और x square by 2 प्लस c यह हमारे question का answer यह constant यह constant का constant into x और x का क्या हो गया x square by 2 बढ़े बच्चों आसान question ने काफी करो जल्दी से 22 देखा जा integral बन अपॉन cos x minus a cos x minus b और dx देखाँ देखाँ पर चों इसमें क्या है न दोनों term cos cos के है cos cos देखाँ ऐसे case में क्या होता है कि जैसे angle का difference देखाँ x minus a minus x minus b x is cancel होगे तो क्या होगे अब b minus a तो यह जो angle का difference है न b minus a इसके साथ में sign लगा दो और इस term से कर दो multiply और इसी term से कर दो divide divide वाला रखो बाहर और multiply वाला रखो अंदर दोको यह भी एक special question है इसका भी concept तुमको मने बताया था topic को पढ़ाते समय समझो दोनों term cos cos के हैं न तो sign को लिया और दोनो sign sign होते तब भी हम sign को ही लेते एक sign एक cos होता तो cos को लिते हैं ध्यान लखना है न जैसे दोनो cos cos के हैं तो इसमें sign लगाया difference में angle के difference में sign लगा दो और उससे multiply divide कर दो दोनो term sign sign के होते तब भी sign ही लगाते angle के difference में तब भी sign ही लगाते एक term sign और एक cos का होता तो इस difference में cos लगाते डान देना हमीशा, इस टैप के question रहे, अच्छा, अब दोखो जो divide वाला है वो बाहर रखो, दोखो जो multiply वाला है ना बी माइनस से उसको फिर से ये लिख लो, actually ये क्या है, ये है, x माइनस a और माइनस x माइनस b, ऐसा है दोखो, ठीक है इसको बापस यह लिख लो अब दो को यहां पर क्या होगा बन अपॉन साइन और बी माइनस ए समझो यह हो गया ए यह हो गया वी साइन ए माइनस बी का लगाओ फार्मूला तो क्या होता है साइन एंटू कॉस भी माइनस कॉस एंटू साइन भी है ना साइन आफ ए माइनस भी साइन ए कॉस भी एनस कॉस से साइन भी और बोलो कॉस ओफ एक्स माइनस ए और कॉस ओफ एक्स माइनस भी और टी एक्स अब देखो इसको क्या करें हम लोग अलग अलग करें तो जब हम दिस वाइडिस करेंगे कॉस एक्स माइनस भी कट जाएगा साइन एक्स माइनस से क्या हो जाएगा वहनों टैन एक्स माइनस ए आ जाएगा और माइनस देखो दी एक्स फिर दिस वाइडिस करेंगे जब दिस वाइडिस करेंगे देखो cos x minus से cos x minus से कट जाएगा sin x minus b cos x minus b हो जाएगा tan of x minus b बस समझे this by this करो cos cos कट जाएगा ये tan हो जाएगा this by this करो ये cos cos कट जाएगा ये वाला tan हो जाएगा अब tan का इंटिकेशन हम जानते हैं 1 upon sin of a minus b ये तो ऐसे ही न tan का इंटिकेशन क्या होता बोलो log mod sec x tan का इंटिकेशन क्या होता बोलो log of mod sec x की जगे x का linear function है तो वही चब लेगा ठीक है tan का इंटिकेशन log mod sec x x की जगे x का linear function है x का coefficient 1 है उसके नीचे आएगा इसको फरक नहीं पड़ेगा और minus यहां भी दोखो log of mod sec x और plus c tan का इंटिकेशन log mod sec x और यहां भी tan का इंटिकेशन log mod sec x x की जगे पर x का linear function है तो वह formula वही लगता है तो कफी अच्छा कोशन है और plus c लाज़न है हमेशा इस प्रकार की दोखो यह एक अपने आप में इस tangent form है कोशन की इस टैप पे कोशन हमेशा ऐसे ही करने होते है चिक है आगे बने 22 हो गया देखो 23 करते हैं देखो 23 में क्या करना है साइन स्क्वार एक्स माइनस कॉस स्क्वार एक्स अपन अभी ऐसा ही कोशन हम लोगों ने किया था उसमें उपर 1 था 1 को लिखा था साइन स्क्वार प्लस कॉई स्क्वार पिछले वाले 7.2 में किया था आम लोगों ने ऐसा कोशन देखो बुलकुल वही कोशन है अलग-अलग करो और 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 अलग साइन स्क्वार कैंसेल होगा बन भाई कोशन स्क्वार एक्स बचा यह क्या हो जाएगा स्क्वार एक्स यहाँ भी दुखो कोशन स्क्वार कैंसेल होगा बन भाई साइन स्क्वार बचेगा यह क्या हो जाएगा कोशन स्क्वार एक्स सेक स्क्वारस का इंटिकेशन क्या होता है 10x स्कॉकुम करार किसक्ट इसका सब Kimberly रोकुमें ट सांगे तो घृषर्様 का सब्सौट प्लाइश को अिल्डी से ह competed इ भाला पार्ट थेकुं सही सब्रेंगा है सिंस्को ऩिरुटे करते हैं एम में अफरले अम कॉर्ट है guys E की पावर X 1 प्लेस X अपॉन कॉस स्क्वार X E की पावर X D X कभी अच्छा कोशन है देखो ये भी इसमें दो क्या करेंगे ये जो X E की पावर X है ना इसको T मानेंगे क्योंकि इसका ही डिफ्रेंशेशन एक्छली ये है दो कैसे करो इसको डिफ्रेंशिक पहला दूसरे का डिफ्रेंशेशन दूसरा पहले का डिफ्रेंशेशन D T by D X दोको T की पावर X बाहर कॉमन लेलो तो X प्लस 1 D X बरावर D T दोको यही चमा गया क्या हो गया बोलो इंटेग्रल बन अपाउन ये हो गया कॉस स्कॉार टी और D T कॉस स्कॉार टी मतलब क्या हो गया बोलो सेक स्कॉार टी और सेक स्कॉार टी का इंटिफ्रेंशन क्या हो गया बोलो 10 T प्लस C और T की वेलू बापस तो तो यह B वाला पार्ट इसका अंसर होगे ठीक है, B वाला पार्ट इस कोशन का देखो यह का अंसर तो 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 24 पे 24 तक ही कोशन थे और सारे हम लोगों ने कर लिये 7.3 में अब अगले वीडियो में हम लोग करेंगे 7.4 एक्साइस के कोशन तक्तक के ली बाइ बाइ बाइ